Hello everyone, welcome to the educational institute. बच्चों, हम लोग लाइफ प्रोसेस अभी तक पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोग अभी तक कंप्लीट कर चुके हैं Nutrition, ठीक है, in amoeba, nutrition in human beings हम लोग पढ़ रहे थे, जिसमें प्रीवियस क्लास में बच्चों हम लोग Nutrition ह्यूमन बींग्स में आपका एलिमेंट्री कैनाल्स कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। एक बार नहीं देखा है वीडियो तो पार्ट 3 जाइए और देखिए और अपने सारे डाउट्स क्लियर करिए, ठीक है बच्चों। प्रीवियस क्लासेस में हम लोग एलिमेंट्री कैनाल्स पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोगों ने अभी तक कवर किया है mouth and buccal cavity previous classes में, ठीक है। फैरिंग्स क्या होते हैं, इसोफेगस क्या होता है, स्टमक क्या होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, जिसमें हम लोगों ने इसके 3 पार्ट्स देखे थे, ड्यूडेनम, जेजेनम, इलियम। उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। Large intestine also mix in 3 parts, caecum, colon, rectum, ठीक है बच्चों। तो ये एलिमेंट्री कैनाल्स हम लोग प्रीवियस क्लासेस में कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे एसोसिएटेड ग्लैंड्स, मतलब एलिमेंट्री कैनाल से रिलेटेड जितने भी एसोसिएटेड ग्लैंड्स हैं, like salivary glands, liver, gall bladder and pancreas, ये बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे। ध्यान से देखते जाइए, ये सब जो ग्लैंड्स हैं इनका क्या रोल है हमारे बॉडी में, ठीक है बच्चों। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Digestive glands associated with alimentary canal. इसमें हम लोग पहला पढ़ेंगे सैलिवरी ग्लैंड। Salivary glands, तो बच्चों 3 pairs of salivary glands present in the buccal cavity which are looks like cluster of grapes. 3 pairs glands present होते हैं हमारे बकल कैविटी में, जो हमें अंगूर के गुच्छे की तरह दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। और ये क्या सिक्रीट करते हैं? It secrete saliva, जिसका पीएच होता है 7.2, अल्कलाइन मीडियम होता है, ठीक है बच्चों। लिखते रहिए साथ साथ। 3 pairs of glands are present in the buccal cavity. It looks like cluster of grapes, cluster of grapes. ठीक है बच्चों, गुच्छे के फॉर्म में पाए जाते हैं। जैसे अंगूर खाया है ना आप सभी, वैसे ही ये थ्री फॉर्म्स में पाए जाते हैं हमारे बकल कैविटी में। ये क्या सिक्रीट करते हैं? सलाइवा। It secrete saliva, जिसका पीएच होता है 17.2, जो एल्कलाइन मीडियम होता है, एल्कलाइन मीडियम होता है। ये सलाइवा क्या फंक्शन है? ये क्या करते हैं? It lubricates and moist the food. ठीक है, फूड को क्या करते हैं? चिपचिपा बनाते हैं, चिकना बनाते हैं। It means it lubricates and moist the food. Food को क्या करते हैं? चिकना बनाते हैं और उसको मॉइस्ट किए रहते हैं। ठीक है बच्चों, जब हम लोग फूड खाते हैं, when we intake food in our mouth, तो उस फूड को लुब्रिकेट और मॉइस्ट बनाने का काम कौन करता है? सलाइवा। ओके, और ये साथ ही साथ ये क्या करते हैं? फूड को बाइंड करने में हेल्प करते हैं। ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं it binds the food particles into a bolus for easy swallowing. ठीक, it binds food particles into bolus form for easy swallowing. ठीक है बच्चों, ये जो सलाइवा होता है ये एक एंजाइम सिक्रीट करता है जिसका नाम है सलाइवरी एमाइलेज। ठीक है, कौन सा एंजाइम है? It secrete enzyme और एंजाइम सलाइवरी एमाइलेज।
ओके, ये सलाइवरी एमाइलेज क्या करता है? It convert starch to maltose. Maltose क्या होता है बच्चा? ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज, तो हमें इसे क्या कहेंगे? माल्टोज कहेंगे। तो सलाइवरी एमाइलेज जो कहाँ पाया जाता है? स्टार्च में पाया जाता है, ठीक है। ये क्या करता है? ये आपका सलाइवा में पाया जाता है, जो क्या करता है? स्टार्च को कन्वर्ट करता है माल्टोज में। ओके, और इन सलाइवा में ये जो सलाइवा होता है ये एंटीसेप्टिक होता है, ठीक। क्यों होता है? क्योंकि it contain lysozyme. क्या कंटेंट होता है? Lysozyme, which kills the bacteria which are present in food और इन our mouth, ठीक है। ये क्या करता है? जो जर्म्स पार्टिकल्स हैं या बैक्टीरिया, उनको किल करने में हेल्प करता है, ठीक है, ये लाइसोजाइम, ठीक। इसलिए इसे हम क्या करते हैं? एंटीसेप्टिक। क्लियर बच्चों? तो नेक्स्ट हमारा है ग्लैंड्स, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। नेक्स्ट है गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। गैस्ट्रिक ग्लैंड्स कहां प्रेजेंट होते हैं? स्टमक में, ठीक है। तो it is present in stomach, okay. और इस स्टमक में कौन कौन से ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं? तो HCl, ठीक है। स्टमक क्या रिलीज करता है? HCl, mucus and digestive enzyme like pepsin, okay, rennin, ठीक है बच्चों। तो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स स्टमक में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसमें स्टमक क्या रिलीज करता है? HCl release करता है, म्यूकस रिलीज करता है और protein digesting enzyme pepsin and rennin, ठीक है। तो ये HCl ये क्या काम करता है? ये जो HCl होता है इसका जो pH होता है, इसका जो पीएच होता है 1.7, ठीक है, मतलब एसिडिक मीडियम होता है। और ये पीएच ये HCl क्या करता है, जो फूड हमारे इसोफेगस से आ रहा है, जो फूड इसोफेगस से आ रहा है उसका क्या मीडियम रहता है, अल्कलाइन रहता है। तो उसको एसिडिक मीडियम कन्वर्ट करने का काम कौन करता है, HCl। मतलब ये अल्कलाइन मीडियम को, अल्कलाइन को एसिडिक मीडियम में कन्वर्ट करता है। ओके, और साथ ही साथ क्या करता है, it kills the germs और bacteria which are present in the food. Okay, kills bacteria और germs which are present in the food. Okay, ये तो हो गया बच्चों HCl का काम, ठीक है। नेक्स्ट है आपका म्यूकस। म्यूकस क्या करता है, म्यूकस क्या करता है, हमारे स्टमक वॉल को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। कैसे करता है, जैसे कि ये देखिए, ये है आपका स्टमक। कैसे ये आया oesophagus. Stomach is a J shape organ, मैंने पढ़ाया था आप लोग को, याद होगा, रिवीजन करिए, जे शेप ऑर्गन, ठीक। तो ये जो म्यूकस होता है, it is present in the lining of the stomach wall, inner lining of the stomach wall. ये है स्टमक, इसके इनर लाइनिंग पे क्या प्रेजेंट होता है, ये म्यूकस का एक लेयर प्रेजेंट होता है। ये क्या करता है बच्चों, स्टमक वॉल को प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम which HCl, HCl से प्रोटेक्ट करता है। अदरवाइज अगर ये म्यूकस ना हो तो HCl क्या करेगा, इस स्टमक वॉल को क्या करेगा, इसको डिग्रेड कर देगा, जिससे क्या होगा, हमारा ये जो स्टमक वॉल है ये डिग्रेड हो जाएगा, खराब हो जाएगा, ठीक है। इसलिए ये म्यूकस क्या करता है, हमारे स्टमक वॉल की इनर लाइनिंग को प्रोटेक्ट करने का काम करता है म्यूकस, ठीक है बच्चों। एंड नेक्स्ट है, लास्ट है आपका पेप्सिन, ठीक है। कुछ गैस्ट्रिक जूस सिक्रीट होता है हमारे स्टमक में, गैस्ट्रिक जूस, ये क्या करता है, जैसे पेप्सिन, रेनिन, ये सब प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम है, ठीक है। हमारे स्टमक में बच्चों, लगभग हमारे स्टमक में 30% डाइजेशन कंप्लीट होता है, ठीक है। मतलब 30% डाइजेशन आपका स्टमक में हो जाता है, बाकी 70% कहाँ होता है, इंटेस्टाइन में। कौन से इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। तो ये आपका हो गया सेकेंड गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। नेक्स्ट हम देखेंगे लीवर।
नेक्स्ट है हमारा लीवर, ठीक है। लीवर ये हमारे बॉडी का लार्जेस्ट ग्लैंड होता है, ठीक है। तो it is the largest gland in our body, largest gland. किस कलर का होता है बच्चों? ये रेडिश ब्राउन कलर का होता है। किसका होता है? रेडिश ब्राउन इसका कलर, ओके। और ये प्रेजेंट कहाँ होते हैं? It lies at the right side of the abdominal part. अब एब्डोमिनल पार्ट क्या होता है? ये हमारे बॉडी के राइट साइड, मतलब एब्डोमिनल पार्ट में राइट साइड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो एब्डोमिनल पार्ट क्या होता है, पहले यहां देखिए, सपोज ये है मोहन, कौन है? मोहन है, ये मोहन जी हैं, ठीक। ये इनका हो गया हेड रीजन, क्या हो गया? हेड रीजन, ठीक है। ये रीजन हो गया इनका नेक रीजन। ये कौन सा रीजन हो गया? चेस्ट रीजन, इसको हम लोग कहते हैं thoracic region, okay. Thoracic region के नीचे आएंगे तो ये जो रीजन होता है इसी को हम लोग बोलते हैं एब्डोमिनल रीजन, ठीक है। तो जैसे मोहन जी ऐसे खड़े हैं तो इनके राइट साइड में, ठीक है, ये एब्डोमिनल रीजन है, this is diaphragm. Diaphragm के नीचे यहां पे कुछ ऐसा, यहां पे क्या प्रेजेंट होगा? लीवर। ओके बच्चों, तो it lies at the right side of the abdominal cavity, lies at the right side of the abdominal cavity. ठीक है बच्चों, समझ में आया कहां प्रेजेंट होता है? अब लीवर को कौन से सेल्स बनाते हैं? तो it forms hepatic cell, ठीक है। कौन सेल बनाते हैं? Form hepatic cell.
हेपेटिक सेल्स के लीवर जो है बने हुए हैं। ओके, लीवर क्या प्रोड्यूस करता है बच्चों बताइए? It produce bile, bile produce करता है। बाइल क्या होता है? पिगमेंट होता है, ठीक है। तो इसको प्रोड्यूस कौन करता है? लीवर। और ये कहाँ स्टोर्ड होता है? Stored in gall bladder, gall bladder में स्टोर्ड होता है, ठीक है। तो लीवर क्या प्रोड्यूस करता है? बाइल, ठीक है, बाइल। और ये स्टोर्ड कहाँ होता है? लीवर में। एक लीवर के नीचे साइड में एक बोलस के फॉर्म में एक शेप स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग कहते हैं गाल ब्लैडर। इसी गाल ब्लैडर में ये क्या बाइल क्या करता है? स्टोर होता है, ठीक है। और स्टोर होने के साथ साथ वो कहाँ जाके मिलता है? सी शेप ड्यूडेनम में। Duodenum is the smallest part, ठीक है। तो स्मॉलेस्ट पार्ट जो ड्यूडेनम होता है उसमें जाके गाल ब्लैडर बाइल के फॉर्म में, ठीक है, गाल ब्लैडर से क्या रिलीज होता है? बाइल। और ये कनेक्ट होता है किससे? सी शेप ड्यूडेनम, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट है बच्चों पैंक्रियाज। पैंक्रियाज ये लास्ट ग्लैंड है, ठीक है। Pancreas it is present in C shape duodenum, ठीक है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर। तो ये क्या होता, mainly it is pink in colour, pink colour के होते हैं बच्चों। यहां देखिए डायग्राम, ये है आपका स्टमक जे शेप ऑर्गन, फिर ये आपका हो गया सी शेप ड्यूडेनम, ठीक। इसी ड्यूडेनम के पास पिंक कलर शेप में लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम लोग कहते हैं बच्चों पैंक्रियाज, ठीक है। ये आपका हो गया टेस्टाइन, ठीक। तो यहां पे और यहां पे आपका क्या हो गया? Liver, this is liver. इसी लीवर से This is gall bladder. यहां से क्या निकलता है? एक डक्ट निकलता है जो कि आके मिलता है आपको सी शेप ड्यूडेनम में। और ये ड्यूडेनम कहाँ चला जा रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन का ये पार्ट है, और ये स्मॉल इंटेस्टाइन ड्यूडेनम से होते हुए जेजेनम और इलियम में चला जाएगा, जो क्या करता है? डाइजेशन में हेल्प करता है। और इसीलिए इस पैंक्रियाज से एक एंजाइम रिलीज होता है जिसका नाम है पैंक्रियाटिक जूस। ये pancreatic juice pancreatic enzyme release करते हैं जो प्रोटीन में हेल्प करता है, प्रोटीन के डाइजेशन में। ठीक है बच्चों, समझ में आया? नेक्स्ट है ये जो बच्चों पैंक्रियाज है ना, ये डुअल ग्लैंड्स होते हैं। ठीक है, डुअल ग्लैंड्स मतलब that it is exocrine and endocrine glands, exocrine and endocrine. Exocrine को हम लोग कहते हैं हैविंग डक्ट, it means इसमें डक्ट प्रेजेंट होगा। और ये जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं इसमें कोई डक्ट नहीं होता, it means ductless gland, ductless gland. ये जो एक्सोक्राइन ग्लैंड है इससे क्या रिलीज होता है? एंजाइम, एंजाइम रिलीज होता है। ठीक है, जो एक डक्ट के थ्रू ओपन होता है, जैसे कि पैंक्रियाटिक जूस, ये एक डक्ट के थ्रू, इससे क्या रिलीज हो रहा है? एंजाइम रिलीज होता है, जो कहां मिलता है? यू शेप ड्यूडेनम में। ये ड्यूडेनम फाइनली किसमें इंटर कर रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन के सेकंड पार्ट में, जेजेनम में, इलियम में। ठीक है, तो ये एक डक्ट के थ्रू बाहर आ रहा है, तो ये किसका पार्ट हो गया? एक्सोक्राइन का पार्ट हो गया। अगर हम लोग इंडोक्राइन की बात करते हैं बच्चों, तो इसमें कोई ग्लैंड्स, कोई डक्ट नहीं होता है, it mean ductless gland. ये क्या रिलीज करते हैं? हार्मोन्स, हार्मोन रिलीज करते हैं। कौन सा हार्मोन? ग्लूकेगॉन, इंसुलिन। नाम सुना है इंसुलिन का?
इंसुलिन, ये इंसुलिन क्या करता है? इंसुलिन का काम है बच्चों हमारे बॉडी में जो ब्लड, हमारे बॉडी के ब्लड में जो शुगर है, ठीक है, उसको डिक्रीज करने का काम करता है। कौन? इंसुलिन, ठीक है। और ग्लूकेगॉन हार्मोन्स क्या करते हैं? हमारे बॉडी में ब्लड शुगर लेवल को क्या करते हैं? बढ़ाने का काम करते हैं। मतलब ये एक दूसरे के, ये दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। जैसे ग्लूकेगॉन है, ये क्या करेगा? ग्लूकोज को इंक्रीज करेगा, ठीक है, और इंसुलिन क्या करेगा? उसको कम करेगा। तो इन केस कभी कभी क्या होता है कि ये जो इंसुलिन वाला पोर्शन है, ये हार्मोन रिलीज होना बंद हो जाता है हमारे बॉडी में, जिससे क्या होता है, हमारे बॉडी में जो ग्लूकोज में शुगर लेवल है वो बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। कौन बढ़ाता है? Glucagon hormones. तो ये जो ग्लूकेगॉन हार्मोन्स है हमारे ब्लड में जो शुगर है उसको बढ़ाने का काम करता है। और ये इंसुलिन तो मान लीजिए काम करना बंद कर दिया, it means कम करने काम कोई नहीं कर रहा है, तो क्या होगा, एक टाइम पे क्या होगा, हमारे बॉडी में शुगर लेवल क्या होगा, बढ़ जाएगा, जिससे हमें क्या हो जाएगा, डायबिटीज हो जाएगा, शुगर हो जाएगा। आप लोग सुने होंगे बच्चों कि शुगर हो गया, ठीक है, कम एज में शुगर हो गया, तो उसका रीजन यही है, इंसुलिन हमारे बॉडी में बनना बंद हो गया, जिसकी वजह से हमें क्या हो गया बच्चों, शुगर हो गया, डायबिटीज हो गया। तो इसका मेन रीजन एक और है बच्चों कि आज की दौर में इतना कंपटीशन हो गया है कि छोटे छोटे बच्चों को भी शुगर हो जा रहा है। क्यों हो जा रहा है? क्योंकि वो टेंशन ले रहे हैं। अब देखिए टेंशन से कैसे शुगर हो रहा है। पहली बात, हमारे बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म है, ठीक है, वो बैलेंस होना चाहिए, मतलब कि सही सही एक सही टाइम पे हार्मोन रिलीज होना, ठीक है, जो एंजाइम जहां उसका यूज हो वहां पे जाके उसका यूज होना। तो इस दौर पे क्या हो रहा है कि हम लोग अपने बॉडी का ध्यान नहीं रख रहे हैं। हम लोग जब बॉडी का ध्यान नहीं रखेंगे तो हमारा मेटाबॉलिज्म कैसे सही रहेगा, ठीक है। तो जब सपोज किसी टाइम पे हमारे बॉडी से कोई हार्मोन्स रिलीज होना है, उस टाइम पे वो ना होके कुछ देर बाद रिलीज हो रहा है या नहीं रिलीज हो रहा है, तो उससे क्या होगा, उसका पूरा इंपैक्ट हमारे बॉडी पर पड़ेगा, ठीक है। तो आपके बॉडी में एक से एक सिम्टम दिखने लगेंगे, ठीक है। तो इसलिए कहा जाता है बच्चों की स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए। स्ट्रेस लेंगे आपके बॉडी का मेटाबॉलिज्म गड़बड़ होगा, मेटाबॉलिज्म गड़बड़ होगा तो आपका बॉडी जो फंक्शन कर रहा है वो अच्छे से फंक्शन नहीं करेगा, जिससे क्या होगा, आपको बीमारियां पकड़ लेंगी, ठीक है। तो इसलिए स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, ठीक है। समझ में आए, दो बार तीन बार वीडियो देखिए, अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। लेकिन स्ट्रेस नहीं लेना है, कुछ भी करिए लेकिन स्ट्रेस नहीं लेना है, ठीक है। तो ये हमारा एसोसिएटेड ग्लैंड्स था, ठीक है बच्चों। तो आज हम लोग human digestive system, it means ये टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। आइए एक रिकॉल करते हैं पूरा टॉपिक।
अभी तक बच्चों हम लोग कहाँ तक पढ़े हैं, देखिए human digestive system, it is consist of two parts, alimentary canals, digestive system, digestive glands, ठीक है। एलिमेंट्री कैनाल्स में हम लोग माउथ एंड बकल कैविटी पढ़े हैं, ठीक। माउथ क्या होता है, ठीक है, it is a part of buccal cavity. Buccal cavity क्या करता है, इट ये फूड को च्यूइंग करने में, ठीक है, बाइट करने में, सॉलो करने में हेल्प करता है, ठीक है। फेरिंग्स क्या होता है, pharynx is the common passage of food and air, ठीक है। एंड इसोफेगस, इसोफेगस बच्चों ये जो इसोफेगस है, ये जो पतली सी पाइप है, 25 सेंटीमीटर लॉन्ग पाइप है, इसमें कोई भी डाइजेशन नहीं होता है, ठीक है। बस इसका ये मेन रोल है कि ये फूड को बोलस के फॉर्म में, यहां से फूड को बोलस के फॉर्म में ट्रेवल कराता है, ठीक है, with the help of peristaltic movement, ठीक। फिर हम लोग स्टमक पढ़े बच्चों, स्टमक भी 3 पार्ट्स होते हैं, कार्डियक, पायरोलिक, स्पिंचर, ठीक है, फंडस पार्ट सॉरी। तो स्टमक में गैस्ट्रिक ग्लैंड्स कौन कौन से मैंने बताया आपको, HCl हो गया, ठीक है, HCl, mucus and gastric juice. फिर इसके बाद बच्चों intestine, small intestine, there are 3 parts, duodenum, jejunum, ileum, large intestine, caecum, colon, rectum. उसके बाद एसोसिएटेड डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हम लोग पढ़े हैं, सेलेवरी ग्लैंड्स पढ़े हैं, लीवर पढ़े हैं, गैल ब्लैडर पढ़े हैं एंड पैंक्रियाज पढ़े हैं, ठीक। फिर नेक्स्ट क्या है, बकल कैविटी, ठीक है बच्चों, ये सब हम लोग देख लिए हैं, च्यूइंग करने में, सॉफ्टनिंग करने में एंड मिक्स करने में हेल्प करता है। एंड माउथ क्या है, ओपन इन बकल कैविटी, ठीक। ह्यूमन टीथ्स, टीथ्स की बात करते हैं, human teeths are, ठीक है, thecodont, heterodont, diphyodont, there are 3 types of human teeth. Thecodont it means tooth are embedded in the socket of skull bone, जो टूथ है हमारा ये स्कल बोन में क्या होगा, एम्बेडेड होगा। फिर second is heterodont, it means different types of teeth present in our mouth, ठीक है। जैसे फर्स्ट है incisor, canine, premolar, molar, there are 4 types of teeth. जो कैनाइन होता है, ठीक है बच्चों, इंसीजर होता है, ये 2 इन नंबर होते हैं, कैनाइन 1 होता है, ठीक है। प्रीमोलर्स, प्रीमोलर्स क्या होते हैं, ये भी 2 होते हैं, ठीक, और ये मोलर जो होते हैं ये 3 होते हैं, ठीक है। It means इसका फॉर्मूला है 2 1 2 3, ठीक है। ये एक साइड को हो गया 2 1 2 3 इंटू 2 कर देंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, 32, ठीक है। ये क्या है, परमानेंट टीथ है, मैंने पढ़ाया है आप लोग को, एक बार देखिए, ठीक। और मिल्क टीथ कितने होते हैं बच्चों, 20। फिर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हम लोग देखे थे टंग, ये भी हम लोग पढ़ लिए हैं। ठीक, flat muscular structure attached to the floor of buccal cavity. It differs different parts bear taste buds to taste the food for sour, sweet, salt and bitter. ठीक है बच्चों, फिर हम लोग देखे थे फंक्शंस। फंक्शंस क्या होता है टंग का? Speech, food mixing, cleaning of teeth, taste bears, buds bears, different taste. ठीक है, कौन कौन से? सोर, स्वीट, सॉल्ट, बिटर। ठीक, फिर फेरिंग्स क्या है? एक कॉमन पासेज ऑफ फूड और एयर का, देख लिए हम लोग। उसोफेगस क्या है? एक स्ट्रेट मस्कुलर ट्यूब है जो 25 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। Food passes down the oesophagus by peristaltic movement. ये बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट है, क्लास 9th में आप लोग पढ़े थे टिश्यू में। ठीक है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, तो इसी के थ्रू फूड क्या होता है? पास होता है। फिर नेक्स्ट है स्टमक। ये एक इलोंगेट जे शेप मस्कुलर बैग होते हैं। ठीक है, it lies below the diaphragm, diaphragm के नीचे पाया जाता है। Lies the stomach wall contain numerous gastric glands. ठीक, फिर नेक्स्ट है फंक्शन ऑफ स्टमक। क्या फंक्शन है कि ये स्टोर करते हैं फूड को, फूड पार्टिकल्स, ठीक है, ऑफ पार्सली डाइजेस्टेड। ठीक है, जो पार्सली डाइजेस्टेड फूड को क्या करते हैं? स्टोर करते हैं और ये सिक्रीट करते हैं गैस्ट्रिक जूस, जैसे HCl हो गया, म्यूकस हो गया, ठीक है, एंड पेप्सिन हो गया, protein digestive enzyme. And it also churns the food items, ठीक है, into the fine pulp called chyme and mixing. Water, sugar, alcohol and certain drugs are absorbed by the stomach wall. ठीक है, तो बच्चों ये जो स्टमक है ये वाटर, शुगर, अल्कोहल और ड्रग्स को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। और इसमें HCl जैसे मैंने बताया आपको, ये क्या करता है? बैक्टीरिया को किल करने का काम करता है जो फूड में प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन। क्या है? It is about 6 metre long tube, around 2.5 centimetre in diameter. ठीक है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो 6 मीटर लॉन्ग ट्यूब, मतलब हमारे एलिमेंट्री कैनाल का सबसे लॉन्गेस्ट पार्ट यही आपका है स्मॉल इंटेस्टाइन, जो 3 पार्ट्स में होते हैं। ड्यूडेनम सी शेप स्ट्रक्चर होता है, 25 सेंटीमीटर लॉन्ग होते हैं, receive common bile duct and pancreatic duct. देखिए नेक्स्ट है जेजिनम। ये क्या होता है? 2.5 मीटर में 2.5 मीटर लॉन्ग होते हैं, नैरो then duodenum, duodenum से थोड़ा सा पतला होता है। इलियम 3.5 मीटर लॉन्ग होते हैं। फिर next in this complete digestion small intestine बच्चों कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड लिपिड का कंप्लीट डाइजेशन होता है। लार्ज इंटेस्टाइन की बात करते हैं तो wider than small intestine, small intestine से थोड़ा सा चौड़ा होता है। ठीक है, क्या इसकी डायमीटर होती है? 1.5 to 1.8 metre long and 6 metre wide. It is divided into caecum, colon, rectum. Functions क्या है? Absorption of water, secretion of mucus and egestion of undigested waste materials. ये क्या करता है? उसको इजेस्ट करता है, बॉडी से बाहर निकलता है।
क्लियर। नेक्स्ट है आपका digestive gland, associated digestive glands है, जैसे हम लोग फर्स्ट पढ़े हैं बच्चों सलाइवरी ग्लैंड्स, ठीक है। 3 pairs of glands open in the buccal cavity, look like cluster of grapes, okay. It secrete saliva, जिसका pH 7.2 मैंने बताया अभी, अल्कलाइन मीडियम होता है। ये क्या करता है, फूड को बाइंड करने में हेल्प करता है और बोलस फॉर्म में क्या करता है, सॉलोइंग करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट the enzyme, कौन कौन से एंजाइम प्रेजेंट होते हैं, सलाइवा, ठीक है, जो क्या करता है, सलाइवरी एमाइलेज प्रेजेंट होता है सलाइवा में, जो क्या करते हैं, स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करते हैं। और साथ ही साथ ये जो सलाइवा है इसमें एक एंटीसेप्टिक होता है जिसमें एक एंजाइम होता है लाइसोजाइम, जो क्या करता है, जर्म्स को किल करने में हेल्प करता है। ये सब मैंने आप लोग को अभी बताया है, क्विक रिवीजन कर लीजिए। गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, ठीक है। नेक्स्ट है स्टमक में प्रेजेंट होते हैं, क्या क्या पाया जाता है, HCl, mucus and protein digesting enzyme, ठीक है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, पेप्सिन कहते हैं बच्चों। नेक्स्ट है आपका liver, largest gland of the body, reddish brown colour होता है, जिसका वेट होता है अप्रॉक्सीमेट 1.5 kg, ठीक है। कहाँ प्रेजेंट होते हैं, एब्डोमिनल कैविटी में राइट साइड में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Formed hepatic cell that are arrange in the cord. It produce bile juice store in gall bladder, ठीक है, and release in the duodenum. Duodenum क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है। Gall bladder is transparent ovoid sac embedded in the liver lobes, ठीक है। गाल ब्लैडर क्या होता है, लीवर की एक साइड लोब में धसे होते हैं, ठीक है। और ये क्या रिसीव करते हैं, bile from the liver, liver से बाइल आगा इसी में रिसीव होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका पैंक्रियाज। पैंक्रियाज क्या है, पिंक कलर्ड होते हैं, लीफ शेप ग्लैंड्स होते हैं, मैंने डायग्राम बनाया था अभी। It lies in the U shape loop of duodenum, ठीक है, लूप्स ड्यूडेनम में प्रेजेंट होते हैं और डुअल ग्लैंड्स कहते हैं, exocrine have duct and endocrine have ductless gland, ठीक है। ये डायग्राम देख लीजिए बच्चों, ये है, ठीक है। This is salivary glands, mouth, oesophagus, stomach, J shape organ, and this is pink colour pancreas, this is liver, यही है गैल ब्लैडर, ठीक है, जिसमें क्या होता है, बाइल स्टोर होते हैं। ये आपका स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक, स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर ये large intestine, this is appendix, vestigial organs होते हैं, ठीक। और ये है आपका रेक्टम, यहाँ पे वेस्ट मटेरियल स्टोर होता है, finally time time anus through waste material को बॉडी से बाहर कर दिया जाता है, ठीक है बच्चों। तो आज आपका Nutrition कंप्लीट हो गया है, मतलब लाइफ प्रोसेस का हम लोग फर्स्ट टॉपिक अच्छे से कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्या हम बचेगा, नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा रिस्पायरेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्या रहेगा, रिस्पायरेशन।
ठीक है बच्चों, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, और अगर आपको जो भी डाउट होगा, जो पॉइंट नहीं समझ में आएगा उसको दोबारा से देखिएगा, और भी नहीं समझ में आएगा तो फिर कमेंट में लिखिएगा सर इस टॉपिक को फिर से बताइएगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। I hope आपको क्लास अच्छा लगा। ठीक है।